Hello everyone, welcome to exam orbit classes. आज है 28 मई और आज के इस सेशन में 28 मई से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। जीआरएसई ने लॉन्च किया भारतीय नौसेना सर्वेक्षण पोत आईएनएस निर्देशक। भारतीय उपन्यास टोम ऑफ सैंड ने जीता अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार। भारतीय अधिकारी अनवर हुसैन शेख बने डब्ल्यूटीओ समिति के नए अध्यक्ष। नरेंद्र बत्रा ने भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष पद से दिया इस्तीफा। देश में पहली बार वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य के मुथंगा रेंज में देखा गया मनी स्पाइडर। ममता बनर्जी के कैबिनेट का फैसला, विश्वविद्यालयों में अब राज्यपाल की जगह मुख्यमंत्री होंगी चांसलर। ट्विटर के बोर्ड से जैक डोर्सी ने दिया इस्तीफा। देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की मनाई गई अट्ठावनवीं पुण्यतिथि। भारत यात्रा पर्यटन विकास सूचकांक में फिसलकर चौवनवें स्थान पर रहा। घर से काम करने के लिए सिंगापुर नंबर वन, जारी हुई दुनिया के 10 सबसे अच्छे शहरों की सूची। अब डिस्कस कर लेते हैं कल की क्लास का क्विक रिवीजन। भारत के सबसे बड़े ड्रोन फेस्टिवल यानी कि भारत ड्रोन महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में। इसका उद्घाटन किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रगति मैदान नई दिल्ली में। परमपोरल सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन किया गया है एनआईटी तिरुचिरापल्ली यानी कि केरल में। भारत में पहला ओलंपिक मूल्य शिक्षा कार्यक्रम कहाँ शुरू किया गया है? उड़ीसा में। जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला पहला मेट्रो शहर बन गया है कोलकाता। कॉम्बैट एविएटर के तौर पर आर्मी में शामिल होने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई हैं अभिलाषा बराक। डॉक्टर टेड्रोस को किस संस्थान के प्रमुख के रूप में फिर से चुना गया है? WHO. विश्व वायु शक्ति सूचकांक 2022 में भारत की वायुसेना कौन से स्थान पर रही है? तीसरे स्थान पर, जबकि पहले स्थान पर है अमेरिका और दूसरे स्थान पर है रसिया। आगे डिस्कस करेंगे स्वच्छ सर्वेक्षण एसएस 2023 की थीम क्या है? Best to wealth. किस खाड़ी देश में मंकी पॉक्स का पहला मामला सामने आया है? संयुक्त अरब अमीरात में। राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण रिपोर्ट किसने जारी की है? शिक्षा मंत्रालय ने। वर्तमान में शिक्षा मंत्री कौन है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे धर्मेंद्र प्रधान। अगर आप लोग इन पॉइंट के बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो कल की क्लास देख सकते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का।
आमतौर पर यूरोपीय घास के मैदानों में पाया जाने वाली मनी स्पाइडर को देश में पहली बार किस अभ्यारण्य में देखा गया है? वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य में, जो कि कहाँ पर है? केरल राज्य में। डिस्कस करेंगे इसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। क्राइस्ट कॉलेज के शोधकर्ताओं ने मुथुंगा रेंज से जंपिंग स्पाइडर के समूह से संबंधित एंट मिमिकिंग मकड़ियों को भी खोजा है। मनी स्पाइडर जीनस प्रोसोपोनोइड्स के अंतर्गत बौने मकड़ियों के परिवार से संबंधित है। अब तक दुनिया भर में इस जीनस से संबंधित मकड़ियों की केवल छह प्रजातियों की पहचान की गई है। डिस्कस कर लेते हैं वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में। केरल में स्थित वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का एक अभिन्न अंग है। इसकी स्थापना 1973 में हुई थी। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व यूनेस्को द्वारा नामित world network of biosphere reserve में शामिल होने वाला भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व है। इसे कब नामित किया गया था फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे 2012 में। काबनी नदी इस अभ्यारण्य के बीच से होकर बहती है। काबनी यानी कि कावेरी की सहायक नदी है। आगे डिस्कस कर लेते हैं केरल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। सबसे पहले आप सभी देख सकते हैं मैप में वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य की लोकेशन कहाँ पर है। तो फ्रेंड्स ये है वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि केरल राज्य में है। साथ ही इंडिया के मैप में आप सभी केरल की लोकेशन देख सकते हैं, ये है केरल। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। वर्तमान में मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन है, जबकि राज्यपाल है आरिफ मोहम्मद खान। आगे डिस्कस कर लेते हैं भारत के महत्वपूर्ण वन्य जीव अभ्यारण्य कौन-कौन से हैं। मुथंगा वन्य जीव अभ्यारण्य, चिन्नार वन्य जीव अभ्यारण्य और पैराबीकुलम टाइगर रिजर्व वन्य जीव अभ्यारण्य ये किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये सब हैं केरल राज्य में। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य, हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य और किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य ये किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में। हाल ही में चर्चा में रहा तेली नीलापुरम अंतर्राष्ट्रीय पक्षी अभ्यारण्य ये किस राज्य में है? तो ये है आंध्र प्रदेश राज्य में। पुलिकट पक्षी अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश में है। ओखला पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर है? नई दिल्ली में। भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य और सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा क्योंकि इन्हें रामसर साइट में शामिल किया गया है। और ये कहाँ पर है? तो ये है हरियाणा में। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि रामसर जो स्थल है वो किस देश में है।
सलीम अली पक्षी अभयारण्य गोवा में है, ब्रह्मगिरी पक्षी अभयारण्य कर्नाटक राज्य में है, जबकि नल सरोवर पक्षी अभयारण्य है गुजरात राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, किस लेखिका को अनुवादित हिंदी उपन्यास टॉम ऑफ सैंड के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार मिला है? तो अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है भारत की गीतांजलि श्री को, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। आइए डिस्कस कर लेते हैं अन्य महत्वपूर्ण तथ्य। हिंदी लेखिका गीतांजलि श्री के उपन्यास रेत की समाधि पर आधारित टॉम ऑफ सैंड को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार मिला है। गीतांजलि श्री ने न केवल हिंदी की पहली पुरस्कार विजेता हैं, बल्कि यह पहली बार है कि किसी भारतीय भाषा में लिखी गई एक पुस्तक ने बुकर पुरस्कार जीता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसे आप सभी याद रखेंगे। मूल रूप से हिंदी उपन्यास रेत समाधि का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया है? डेजी रॉक बेल ने। गीतांजलि श्री का संबंध किस राज्य से है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे उत्तर प्रदेश के मैनपुरी से। आगे डिस्कस करेंगे, नोबेल पुरस्कार के बाद किसे दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार माना जाता है? बुकर प्राइज को। पुरस्कार जीतने वाले विजेता को कितनी राशि दी जाती है? पचास हजार पाउंड। बुकर पुरस्कार की स्थापना साल उन्नीस सौ उनहत्तर में इंग्लैंड में बुकर मैकोनल कंपनी के द्वारा की गई थी। आगे डिस्कस करेंगे, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार हर साल मौलिक अंग्रेजी उपन्यास या अंग्रेजी में ट्रांसलेशन कार्य के लिए दिया जाता है। साथ ही आपको बता दें कि ब्रिटेन या फिर आयरलैंड में प्रकाशित किसी एक किताब को प्रत्येक साल पुरस्कार देने की परंपरा है। दुनिया का पहला बुकर पुरस्कार अल्बानिया के उपन्यासकार इस्माइल कादरे को दिया गया था। आगे डिस्कस कर लेते हैं स्पेशल डोज फॉर एग्जाम में अन्य महत्वपूर्ण पुरस्कार जो कि हाल ही में दिए गए हैं। इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2021 किसे दिया गया था? डेविड डियोप को। एक्सीलेंस इन सिनेमा पुरस्कार से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? नवाजुद्दीन सिद्दीकी को। वैश्विक औद्योगिक अनुसंधान पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? ए गोपाल कृष्णन को। अमेजन संभव एंटरप्रेन्योरशिप चैलेंज 2022 किसने जीत लिया है? जीनियस एनर्जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय नौसेना सर्वेक्षण पोत आईएनएस निर्देशक को कहाँ लॉन्च किया गया है? तो इसे लॉन्च किया गया है चेन्नई तमिलनाडु से। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस पोत के बारे में।
भारतीय नौसेना के लिए L and T ship building के सहयोग से गार्डन रीच शिप बिल्डर्स ने इंजीनियरिंग इंजीनियर्स द्वारा बनाई जा रही चार सर्वे बेसल परियोजना में से यह दूसरा है, जिसे कहाँ से लॉन्च किया गया है? चेन्नई के कट्टुपल्ली में। साथ ही आपको बता दें कि 30 अक्टूबर 2018 को एमओडी और जीआरएसई कोलकाता के बीच चार एसपीएल जहाज़ों के निर्माण के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए गए थे, जिसमें से फ्रेंड्स ये कौन सा है? तो ये दूसरा है, याद रखिएगा। प्रथम श्रेणी के जहाज पहला कौन सा था? संध्या, जो दिसंबर 2021 में से लॉन्च किया गया था। कहाँ से? कोलकाता, पश्चिम बंगाल से। अब डिस्कस कर लेते हैं चेन्नई के बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट। सबसे पहले इंडिया के मैप में आप सभी चेन्नई की लोकेशन देख सकते हैं। चेन्नई कहाँ पर है? तमिलनाडु राज्य में। चेन्नई तमिलनाडु के बंगाल की खाड़ी यानी कि कोरोमंडल तट पर स्थित है। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। चेन्नई का पुराना नाम है मद्रास। चेन्नई को किस नृत्य के लिए जाना जाता है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, भरतनाट्यम नृत्य के लिए चेन्नई को जाना जाता है। आगे डिस्कस कर लेते हैं स्पेशल डोज फॉर एग्जाम में। भारत के पहले उपग्रह और बैलिस्टिक मिसाइल ट्रैकिंग जहाज का क्या नाम है? ध्रुव। संध्या क्या है, जिसे हाल ही में भारतीय नौसेना द्वारा लॉन्च किया गया था? तो ये एक सर्वेक्षण पोत है। ग्रेट ओल्ड लेडी के नाम से किसे जाना जाता है? आईएनएस विराट को। आईएनएस विराट को किस देश से लिया गया था? यूके से। सागरिका क्या है? भारत की पनडुब्बी लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नरेंद्र बत्रा ने किस पद से इस्तीफा दे दिया है? तो नरेंद्र बत्रा ने इस्तीफा दे दिया है भारतीय ओलंपिक संघ से। नरेंद्र बत्रा ने भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है। वह अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के भी अध्यक्ष हैं, ये पॉइंट आप सभी याद रखेंगे। भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना 1927 में की गई थी। भारतीय ओलंपिक संघ का मुख्यालय कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो नई दिल्ली में है। अच्छा, अब आप लोग कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पर है। आगे डिस्कस कर लेते हैं, 2024 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल कहाँ होंगे? पेरिस, फ्रांस में। 2028 ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ होने वाला है? लॉस एंजल में। जबकि 2032 ओलंपिक खेलों का आयोजन होगा ब्रिस्बेन, ऑस्ट्रेलिया में। साथ ही आपको बता दें कि भारतीय ओलंपिक संघ ने 2022 शीतकालीन ओलंपिक में देश के दल सेफ्टी मिशन के रूप में किसे नियुक्त किया था? हरजिंदर सिंह को।
2022 में शीतकालीन कहाँ पर आयोजित किए गए थे? चीन के राजधानी बीजिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मोबाइल एक्सेस टेक कंपनी कीजी द्वारा रिलीज किए गए एक अध्ययन के अनुसार घर से काम करने के लिए कौन सा शहर दुनिया में सबसे अच्छा शहर है? सिंगापुर। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसी के बारे में कुछ important fact. Mobile access tech company Kizi द्वारा रिलीज किए गए एक अध्ययन के मुताबिक घर से काम करने के लिए सिंगापुर दुनिया का सबसे अच्छा शहर है। इसके बाद Washington DC, Austin, Bern, Zurich, Geneva, San Francisco, Boston, Stockholm और लिवरपूल का स्थान है। कीजी ने जर्नल ऑफ पब्लिक इकोनॉमिक्स और विश्व बैंक के डेटा का विश्लेषण कर यह रिपोर्ट तैयार की है। अब डिस्कस कर लेते हैं सिंगापुर के बारे में। सिंगापुर की मुद्रा सिंगापुर डॉलर है, जबकि राजधानी सिंगापुर है। सिंगापुर के वर्तमान में पीएम है ली सियन लूंग। क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौता लागू करने वाला पहला देश कौन सा है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे पहला देश है सिंगापुर। आगे डिस्कस कर लेते हैं फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का अध्यक्ष हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? सिंगापुर के रहने वाले टी राजा कुमार को। अब आप लोग कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि अभ्यास सिगमैक्स का आयोजन किन दो देशों के बीच किया गया था। मैप में आप सभी सिंगापुर की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है सिंगापुर। अगर आपसे पूछा जाए कि मलक्का जलसंधि किसे अलग करती है, तो फ्रेंड्स याद रखेंगे मलक्का जलसंधि मलेशिया को सुमात्रा द्वीप से अलग करती है। सुमात्रा किसका द्वीप है? इंडोनेशिया का। साथ ही आपको बता दें कि जो इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता, वो किस द्वीप पर है? जावा द्वीप पर। और इंडोनेशिया की नई राजधानी क्या बनी है? नुसंतारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विश्व व्यापार संगठन की समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो विश्व व्यापार संगठन समिति के अध्यक्ष बने हैं अनवर हुसैन शेख। आइए डिस्कस कर लेते हैं इनके बारे में। भारत सरकार के एक अधिकारी अनवर हुसैन शेख को व्यापार तकनीकी बाधाओं पर विश्व व्यापार संगठन की समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। मिस्टर शेख मैक्सिको की एलिसा मारिया की जगह लेंगे। विश्व व्यापार संगठन के सदस्य इस समिति का उपयोग विशिष्ट व्यापार चिंताओं, विशिष्ट कानूनों, नियमों या प्रक्रियाओं पर चर्चा करने के लिए करते हैं। आगे डिस्कस कर लेते हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, यानी कि विश्व व्यापार संगठन के बारे में। डब्ल्यूटीओ की स्थापना 1 जनवरी 1995 में की गई थी। डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। डब्ल्यूटीओ के वर्तमान में महानिदेशक कौन है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे नागोजी ओकोंजो इवेला, जो कि पहली महिला बनी है महानिदेशक डब्ल्यूटीओ की। विश्व व्यापार संगठन का उद्देश्य क्या है? व्यापार के लिए ट्रैफिक और अन्य बाधाओं में कमी लाना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पश्चिम बंगाल कैबिनेट ने राज्यपाल की जगह अब किसे राज्य के विश्वविद्यालयों का चांसलर बनाने की मंजूरी दी है? मुख्यमंत्री को। वर्तमान में पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री कौन है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे ममता बनर्जी हैं। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि हाल ही में पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। डिस्कस कर लेते हैं इसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। पश्चिम बंगाल की कैबिनेट ने फैसला लिया है कि अब राज्य संचालित विश्वविद्यालयों की चांसलर राज्यपाल की जगह मुख्यमंत्री होंगी। इससे संबंधित विधेयक को जल्द ही विधानसभा में पेश किया जाएगा। इससे पहले राज्य के विश्वविद्यालयों के चांसलर गवर्नर होते थे, जो कि कुलपतियों की भी नियुक्ति करते थे। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जो कि वर्तमान में है जगदीप धनखड़। वर्तमान में राज्य के सत्रह राज्य संचालित यूनिवर्सिटियों के पदेन कुलपति हैं। आगे डिस्कस कर लेते हैं। अप्रैल में तमिलनाडु सरकार ने एक विधेयक पारित किया था जिसमें राज्य सरकार को विश्वविद्यालयों में कुलपति नियुक्त करने की शक्ति दे दी गई थी। साथ ही आप सभी को बता दें कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन के तहत प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल का प्रावधान किया गया है। एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। साथ ही आप सभी याद रखेंगे कि शिक्षा किस सूची का विषय है, तो शिक्षा है समवर्ती सूची का विषय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसने हाल ही में ट्विटर के निर्देशक मंडल से इस्तीफा दे दिया है? जैक डॉर्सी ने। आइए डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। जैक डॉर्सी ने ट्विटर के निर्देशक मंडल पद से इस्तीफा दे दिया है। डॉर्सी ने पिछले साल नवंबर में ट्विटर का सीईओ पद छोड़ा था और भारतीय मूल के पराग अग्रवाल ने उनकी जगह ली थी। डिस्कस कर लेते हैं ट्विटर के बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट। ट्विटर का गठन 21 मार्च 2006 में किया गया था। वर्तमान में इसके सीईओ हैं पराग अग्रवाल। ट्विटर का मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को यानी कि कैलिफोर्निया संयुक्त राज्य अमेरिका में है। हाल ही में भारत में ट्विटर की सार्वजनिक नीति टीम का नेतृत्व किसने किया है? समीरन गुप्ता ने। एलन मस्क ने कितने मिलियन डॉलर में ट्विटर का अधिग्रहण किया है? चवालीस बिलियन डॉलर में। टेस्ला के सीईओ कौन है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे एलन मस्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सात मई 2022 को देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की अट्ठावनवीं पुण्यतिथि मनाई गई। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का जन्म किस राज्य में हुआ था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का जन्म हुआ था उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में। आइए डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट।
पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का जन्म 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में हुआ था। देश भर में प्रत्येक वर्ष नेहरू जी के जन्म दिवस यानी कि 14 नवंबर को बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। 15 अगस्त 1947 को देश के आज़ाद होने के बाद जवाहरलाल नेहरू स्वतंत्र और लोकतांत्रिक देश भारत के पहले प्रधानमंत्री बने थे। प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए 27 मई 1964 को उनका निधन हो गया था। साथ ही आपको बता दें कि प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी के समाधि स्थल को क्या कहते हैं? शांतिवन कहते हैं, जो कि कहाँ पर है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी यात्रा और पर्यटन प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2021 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो भारत रहा है चौवनवे स्थान पर। डिस्कस कर लेते हैं आगे। इस सूचकांक में जापान, अमेरिका, स्पेन, फ्रांस, संयुक्त राज्य अमेरिका संयुक्त रूप से सॉरी ये पहले स्थान पर रहे हैं। इसके जारीकर्ता कौन है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसे जारी करता है, जिसका मुख्यालय कोलगनी स्विट्जरलैंड में है। डिस्कस कर लेते हैं आगे विश्व आर्थिक मंच के बारे में। विश्व आर्थिक मंच की स्थापना जनवरी 1971 में की गई थी। इसका मुख्यालय कोलगनी स्विट्जरलैंड में है, जबकि वर्तमान में अध्यक्ष हैं क्लाउस। आगे डिस्कस करेंगे टॉप टेन स्टैटिक जी के वन लाइनर क्वेश्चन। विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच सर बीच से होकर बहने वाली नदी कौन सी है? नर्मदा नदी। भारत का प्रथम न्यूटन रिएक्टर कामनी कहाँ स्थित है? कलपक्कम में। समाचारों में बहुचर्चित बाडा कोड किससे संबंधित है? खेलों से। भारत ने किस वर्ष और कहाँ हुए ओलंपिक खेल में हॉकी का पहला स्वर्ण पदक जीता था? वर्ष 1928 एम्स्टर्डम में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है फ्रेंड्स? बेंगलोर, कर्नाटक में। संसार का सबसे बड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? कंबोडिया में। राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल पर किया जाता है? चार वर्षों के अंतराल पर। किस नदी को बिहार का शोक कहते हैं? कोसी नदी को। किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? मुंबई। किस राज्य की समुद्र तट रेखा सबसे लंबी है? गुजरात की, जबकि दूसरे स्थान पर है आंध्र प्रदेश। कल की क्लास में जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे उनके आंसर देख लेते हैं। भारतीय रेलवे का पहला गति शक्ति कार्गो टर्मिनल सफलतापूर्वक कहाँ शुरू किया गया है? झारखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन था, किस राज्य सरकार ने हाल ही में मातृशक्ति उद्यमिता योजना की घोषणा की थी? हरियाणा सरकार ने।
भारत में पहली यूरोपीय बस्ती किस स्थान पर स्थापित की गई थी? Kochi. Next and last question था, श्रीरंगपट्टनम की संधि का संबंध किस युद्ध से है? फ्रेंड्स, इसे डिटेल में जान लेते हैं कि लॉर्ड कॉर्नवालिस ने तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान 5 फरवरी सत्रह सौ बानवे को श्रीरंगपट्टनम के किले पर अधिकार कर लिया था। विवश होकर टीपू सुल्तान को अंग्रेजों से मार्च सत्रह सौ बानवे ईस्वी में श्रीरंगपट्टनम की संधि करनी पड़ी थी। यानी कि इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। सिरोही लिली महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने आभा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्षद्वीप समूह निम्न में से किस महासागर में स्थित है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, चक्रवात के लिए कौन सा शब्द चीन सागर और प्रशांत महासागर में लागू या इस्तेमाल होता है? तो फ्रेंड्स, इन सब के आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। इस क्लास की पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक दी गई है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही क्लास को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।